Hello everyone, welcome to mind boosting classes. ये part 2 है of class 7 NCERT science chapter 12 forests our lifeline. इससे पहले हम पार्ट 1 ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, उसमें हमने काफ़ी कुछ डिस्कस कर लिया था चैप्टर का। पार्ट 2 में हम आगे का पढ़ेंगे। तो पार्ट 1 में हमने यहाँ तक पढ़ा था, एक्टिविटी 12.3 तक कंप्लीट किया था। नाउ ये जो बाकी का चैप्टर बचा है इसको कंप्लीट करते हैं। तो ये जो इंटर रिलेशनशिप बता रखा है of plant, soils and decomposers in a forest, इसके लिए सबसे पहले हमें जानना ज़रूरी है डीकम्पोजर्स क्या होते हैं। तो यहाँ आपको सब बता रखा है, तो पहले हम इस वाले पार्ट को पढ़ेंगे और फिर हम इस पिक्चर से और थोड़ी क्लियर अंडरस्टैंडिंग करेंगे। तो प्रोफेसर अहमद चिल्ड्रन से पूछते हैं कि वो बताते हैं चिल्ड्रंस को कि वो फॉरेस्ट के फ्लोर से लीफ उठाएं और ऑब्जर्व करें हैंड लेंस के अंदर। They found tiny mushrooms over the decaying leaves. तो हैंड लेंस क्या होता है, इस तरीके से लेंस होता है ना, तो इसको हम हैंड लेंस बोलते हैं। तो इस लेंस के अंदर वो जो फॉरेस्ट के फ्लोर पे पत्तियां पड़ी होती हैं, जो मैंने आपको डिकेइंग लीव्स बताए, तो उनको देखना के लिए बोला था। प्रोफेसर अहमद बोल रहे थे कि ये जो टाइनी टाइनी मशरूम्स हैं डिकेइंग लीव्स के ऊपर, उन्हें देखने को मिले। तो देखो बेसिकली क्या है कि अभी हमने पार्ट 1 में देखा था कि जो फ्लोर है उसके ऊपर ऐसे पत्तियां पड़ी रहती हैं फॉरेस्ट फ्लोर के ऊपर, वो डिकेइंग पत्तियां होती हैं, सड़ी गली पत्तियां होती हैं। तो, अ, उनसे बोला प्रोफेसर अहमद ने बच्चों से कि आप इन्हीं पत्तियों को उठाओ और उसे लेंस के अंदर देखो, आपको क्या देखने को मिल रहा है बताओ। तो फिर बच्चों को क्या मिलता है, टाइनी टाइनी मशरूम्स होते हैं, छोटे छोटे मशरूम्स होते हैं उन डिकेइंग लीव्स के ऊपर। उन्होंने देखा कि छोटे छोटे इंसेक्ट्स, मिलीपेड्स, आंट्स और बीटल भी उन पत्तियों के ऊपर हैं। वो सोच रहे थे कि कैसे ऑर्गेनिजम्स रहते हैं यहाँ। तो प्रोफेसर अहमद बताते हैं कि इन एनिमल्स के अलावा जो एनिमल्स बहुत आसानी से हम देखते हैं, there are several organisms and micro organisms that live in the soil. तो देखो बहुत सारे एनिमल्स ऐसे हैं फॉरेस्ट में जो हमें ईजिली दिख जाते हैं, मंकीज़ हो गई, बर्ड्स हो गई, ये तो बहुत ईजिली हमें अपनी आंखों से ही दिख जाते हैं। लेकिन इनके अलावा कुछ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो मिट्टी के अंदर रहते हैं, वो बहुत छोटे ऑर्गेनिजम्स होते हैं। पहेली सोचती है कि मशरूम और जो दूसरे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं वो खाते क्या हैं। तो प्रोफेसर अहमद बताते हैं कि वो सड़े गली चीज़ें खाते हैं, जो मरे हुए प्लांट हैं और जो एनिमल टिश्यूज़ हैं, तो उनको वो कन्वर्ट कर देते हैं डार्क कलर सब्सटेंस में, जिसको हमस कहते हैं, ह्यूमस कहते हैं। तो, तो ह्यूमस क्या होती है, जो एनिमल्स, अभी हमने देखा है जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं, जो छोटे छोटे ऑर्गेनिजम्स होते हैं, छोटे छोटे कीड़े मकोड़े होते हैं, वो क्या करते हैं, ये जो सड़े गले मरे हुए प्लांट हैं, इन सभी से, इन सभी को कन्वर्ट कर देते हैं एक डार्क कलर के सब्सटेंस में, जिसको ह्यूमस कहते हैं, ठीक है। और ह्यूमस में इन्हीं के ऊपर ये जीते हैं, मतलब इन्हीं को खाते हैं, डेड प्लांट और एनिमल्स को ह्यूमस में कन्वर्ट करके। तो ह्यूमस तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है सॉइल के लिए। ह्यूमस हमने ये सिक्स क्लास में भी पढ़ रखा है।
तो ह्यूमस हमें मिलता है सॉइल की लेयर में। सॉइल की लेयर में हमें ह्यूमस मिलता है और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है सॉइल के लिए क्योंकि इससे अच्छी फसल उग पाती है। The microorganisms which convert the dead plants and animals to humus are known as decomposers. अब ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो इन डेड प्लांट्स को, एनिमल्स को, सड़ी गली चीज़ों को जो ह्यूमस में बदल देते हैं, उन एनिमल्स को हम, उन माइक्रो ऑर्गेनिज्म को हम डीकम्पोजर्स कहते हैं। तो डीकम्पोजर्स, ये चीज़ ध्यान रखना, डीकम्पोजर्स क्या होते हैं? वो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, वो छोटे मोटे कीड़े जो कि डेड प्लांट्स और एनिमल्स को ह्यूमस में बदलते हैं। इन माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल होता है फॉरेस्ट में। तो पहेली जो है कुछ डेड लीव्स, जो मरी हुई पत्तियां हैं, उनको देखती है और उनमें एक ह्यूमस की लेयर उन, उसे देखने को मिलती है फॉरेस्ट के फ्लोर में, ठीक है। The presence of humus ensures that the nutrients of the dead plants and animals are released into the soil. तो ह्यूमस से क्या होता है, ह्यूमस की प्रेजेंस से ये हो जाता है कि जो डेड प्लांट्स और एनिमल्स हैं उनके न्यूट्रिएंट्स जो हैं सॉइल में चले जाते हैं। From there these nutrients are again absorbed by the roots of the living plants. और जब वहाँ चले गए तो ये जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो जो जीते हुए पौधे हैं उनकी रूट्स दोबारा से ले लेती हैं। तो जैसे जो प्लांट्स मर गए, ठीक है, वो ह्यूमस में जब कन्वर्ट होंगे तो उनके जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो सॉइल में दोबारा से चले जाएंगे, और जो प्लांट की रूट सॉइल में हैं तो वो रूट्स दोबारा से उन न्यूट्रिएंट्स को ले लेगी, ठीक है। तो ये हेल्पफुल रहता है इसलिए। और what happens if an animal dies in the forest, क्या होता है जब फॉरेस्ट में कोई एनिमल मर जाता है? तो शीला पूछती है। तो टीबू बताता है कि जो मरे हुए एनिमल्स होते हैं उन्हें वल्चर्स, क्रोज, जैकल्स और इंसेक्ट, जो चील वगैरह नहीं उड़ती हवाओं में, हवाओं में मतलब हवा में चील होती हैं, क्रोज होते हैं यानी कोआ, जैकल्स होते हैं, इंसेक्ट्स होते हैं, ये सारे खा लेते हैं इन मरे हुए जानवर को। इस वे में न्यूट्रिएंट्स जो हैं साइकिल होते रहते हैं। So nothing goes waste in a forest, तो वेस्ट कुछ नहीं जाता फॉरेस्ट में, ठीक है। इंटर रिलेशनशिप वाला देखो पिक्चर यहीं पर देख लेते हैं क्योंकि इधर लिखा भी है ना सी फिगर 12.9। तो इधर देखो inter relationship of plant, soil and decomposers in a forest. इसमें बेसिकली ये बताया गया है कि कुछ भी वेस्ट नहीं जाता है एक फॉरेस्ट में। तो प्लांट देते हैं ऑक्सीजन, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड हम देते हैं इनको, फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस करते हैं और फूड बनाते हैं अपने लिए। और डीकम्पोजर्स के थ्रू न्यूट्रिएंट्स, डीकम्पोजर्स जो हैं वो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं जो डीकम्पोज कर देते हैं, यानी ह्यूमस में कन्वर्ट कर देते हैं डिकेइंग प्लांट्स और एनिमल्स को, डेड प्लांट्स एंड एनिमल्स को, ठीक है। तो अब न्यूट्रिएंट्स दोबारा से मिल जाते हैं इन रूट्स को, पेड़ों की रूट्स को, और ये मिट्टी है और वाटर भी दिखा रखा है। तो ये बेसिकली पूरा स्ट्रक्चर है, आपको दिखा रखा है। अब आगे देखो, पहिरी को याद आता है कि प्रोफेसर अहमद ने उन्हें ये नहीं समझाया कि फॉरेस्ट को ग्रीन लंग्स क्यों कहा जाता है। अभी चैप्टर के स्टार्टिंग में हमने समझा था ग्रीन लंग्स बोलते हैं, ये पढ़ा था हमने। तो ग्रीन लंग्स क्यों कहा जाता है? तो प्रोफेसर अहमद एक्सप्लेन करते हैं कि प्लांट जो है ऑक्सीजन रिलीज़ करते हैं, प्रोसेस फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस से ऑक्सीजन रिलीज़ करते हैं। तो जो plants हैं ना वो हेल्प करते हैं to provide oxygen for animal respiration. The plants help to provide oxygen for animal respiration. तो अब जो प्लांट है वो ऑक्सीजन रिलीज़ करेंगे तो एनिमल का जो रेस्पिरेशन होता है, यानी एनिमल जब सांस लेता है, रेस्पिरेशन पे हम चैप्टर पढ़ चुके हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूँगी अगर आपने नहीं देखा तो। तो जो plants होते हैं वो ऑक्सीजन प्रोवाइड करते हैं और जिससे हम ह्यूमन बींग्स और एनिमल्स वगैरह सांस ले पाते हैं। They also maintain the balance of oxygen and carbon dioxide in the atmosphere. That is why the forest are called lungs. और उन्हीं की वजह से कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन का जो बैलेंस है वो एटमॉस्फेयर में बना रहता है। ऑक्सीजन देते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं तो थोड़ा बैलेंस बना रहता है, इसी वजह से फॉरेस्ट को लंग्स कहा जाता है। चिल्ड्रंस ने देखा, चिल्ड्रन ने देखा कि जो क्लाउड्स हैं, जो बादल होते हैं, वो आसमान में आ रहे हैं। बूजो को याद आया कि उसने पढ़ा है वाटर साइकिल के बारे में क्लास सिक्स में। तो ट्रीज़ जो हैं वाटर लेते हैं जड़ों में से and release water vapour into the air through evaporation. तो ट्रीज़ लेते हैं जड़ों में से वाटर, ठीक है। यहाँ हमने पिक्चर में भी देखा ना, देखो वाटर ले रही हैं रूट्स। अब रूट्स वाटर लेंगी और फिर वो, वो ट्रीज़ जो होते हैं वाटर वेपर के फॉर्म में, मतलब वाटर को वेपर के फॉर्म में हवा में छोड़ देते हैं इवेपोरेशन के प्रोसेस से। If there were fewer trees how will the water cycle be affected. अब देखो पानी वो लेते हैं और उसे वाटर वेपर के फॉर्म में छोड़ते हैं, फिर वो क्लाउड्स में जाता है ना, क्लाउड्स फॉर्म होते हैं, फिर बारिश आती है। तो ये वाटर साइकिल हमने पढ़ रखा है। तो अगर बहुत कम ट्रीज़ होंगे तो वाटर साइकिल भी इफेक्ट रहे, वाटर साइकिल पे भी इफेक्ट आ जाएगा। टीबू बताता है उनको कि फॉरेस्ट plants और एनिमल्स का ही घर नहीं है, बहुत सारे इंसान भी फॉरेस्ट में रहते हैं। Some of them may belong to different tribes, और कुछ इंसान मतलब काफ़ी उनकी ट्राइब्स भी अलग अलग होती हैं। टीबू समझाता है कि ये लोग जो हैं फॉरेस्ट में मेनली डिपेंड करते हैं। फॉरेस्ट इनको फूड देता है, रहने की जगह देता है, पानी देता है, मेडिसिन्स देता है, और इनकी they have traditional knowledge about many medicinal plants in forest. और ये जो लोग रहते हैं, ट्राइबल पीपल कहते हैं इनको, जो जंगल में लोग रहते हैं, तो उनके पास ना बहुत सारी ट्रेडिशनल नॉलेज होती है, मतलब कि कौन सा प्लांट मेडिशन, कौन सी मेडिसिन देता है, मतलब मेडिसिन्स के बारे में, प्लांट की मेडिसिन्स के बारे में बहुत ज़्यादा अच्छी नॉलेज ये रखते हैं। While Boojho was drinking water for a small stream he saw some deer crossing the stream. उसने देखा बूजो ने कि कुछ डियर भी जा रहे हैं, हिरन भी हैं वहाँ पर जो कि झाड़ियों के पीछे छुप रहे हैं। जो झाड़ियाँ हैं वो बहुत ज़्यादा गहरी हैं और जो लंबे लंबे ग्रास हैं वो एनिमल को फूड और शेल्टर प्रोवाइड करती हैं। दे शोड नहीं, दे ऑल्सो प्रोटेक्ट, यहाँ से they also protect them from carnivores and that live in the forest. तो देखो जो डियर को मार के खा जाते हैं, जैसे कि लॉयन का एग्जांपल ले लो तो लॉयन डियर को मार देता है, है ना। तो जो कार्निवोरस एनिमल्स होते हैं, जो दूसरे एनिमल्स को मार के खाते हैं, तो उनसे बचने के लिए क्या होता है, ये एनिमल्स छुप जाते हैं झाड़ियों वगैरह के पीछे। Tibu then started looking closely at the forest floor. फिर टीबू जो है फॉरेस्ट के फ्लोर पे क्लोजली देखने लगता है। Soon he called and showed the children droppings of some animals and explain the difference between various types of droppings. तो ड्रॉपिंग का मतलब होता है कि वो जो वेस्ट निकालते हैं ना, तो वो हो गया, और कुछ एनिमल्स के फुटप्रिंट्स हो गए, पैरों के निशान हो गए। तो प्रोफेसर अहमद बताते हैं कि जो फॉरेस्ट के ऑफिसर्स होते हैं वो एनिमल्स के फुटप्रिंट्स और ड्रॉपिंग्स देखकर ही पहचान लेते हैं कि कौन सा एनिमल है या प्रेजेंस है किसी एनिमल की या नहीं। Bhujo called everyone and showed them a large decaying heap of a animal dropping. तो भूजो ने सभी, सबको बुलाया और दिखाया कि एक बहुत ही बड़ा सा डिकेइंग हीप है एक एनिमल का। Several beetles and grubs were feeding on the heap and a bunch of seedlings were sprouting. These seedlings are of shrubs and herbs. तो देखो ये जो ड्रॉपिंग बोली गई है ना, वो एक तरीके से एनिमल्स की पॉटी बोल लो, है ना, तो वही है। तो उस पर भूजो दिखाता है कि बड़ी, अ, ड्रॉपिंग है वहाँ पर और उस पर बहुत सारे बीटल्स वगैरह, कीड़े मकोड़े वहाँ पर आ गए हैं और कुछ सीडलिंग भी स्प्रोट कर रही हैं। These seedlings are of the herbs and shrub. तो कीड़े मकोड़े थे जो उनके ऊपर बैठे हुए थे, खा रहे थे उसको, और कुछ सीडलिंग्स थे यानी कुछ छोटे छोटे पेड़ पौधे भी आसपास उग गए थे उसके, और ये जो थे हर्ब्स और श्रब्स के थे, ठीक है, जैसे आप इस पिक्चर में देख पा रहे हो। और animals also disperse the seeds of certain certain plants and help the forest to grow and regenerate. तो देखो आपने डिस्पर्शन सुना होगा, डिस्पर्शन का प्रोसेस ही हमने पि-, कुछ चैप्टर्स में भी पढ़ा है। तो डिस्पर्शन क्या होता है बेसिकली, देखो कुछ एनिमल्स क्या होते हैं, कुछ एनिमल्स के कांटे, काटी, कांटे होते हैं उनके ऊपर, ठीक है, तो एनिमल्स के ऊपर भी सीड्स चिपक जाते हैं और फिर वो दूसरी जगह जाएंगे, एनिमल मूव करेंगे तो सीड को भी वो दूसरी जगह ले जाते हैं और फिर वहाँ पर सीड गिर जाती हैं तो वहाँ पे भी ग्रो हो जाता है पेड़। The decaying animal dung also provide nutrients to the seedlings to grow. और जो एनिमल का डंग होता है ना, यानी कि जो ड्रॉपिंग्स वगैरह होती हैं, वो भी न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करती हैं सीडलिंग्स, सीडलिंग्स को ग्रो करने के लिए, ठीक है। तो डंग जो होती है एनिमल्स की वो भी न्यूट्रिएंट प्रोवाइड करती है ज़मीन को। तो एक तो ये चीज़ हो गई, ये प्रोफेसर अहमद सब बताते हैं। उसके बाद ये सुनने के बाद भूजो अपनी नोटबुक में नोट कर देता है, by harbouring greater variety of plants the forest provide greater opportunities for food and habitat for the herbivores. Larger number of herbivores means increased availability for the food for the for a variety of carnivores. तो जितने ज़्यादा हम अलग अलग वैरायटी के प्लांट्स होंगे किसी फॉरेस्ट में तो फॉरेस्ट में बहुत सारी ग्रेटर अपॉर्चुनिटीज़ होंगी फूड की, और जो हर्बीवोरस होते हैं उनके हैबिटेट की। तो हर्बीवोरस उन्हीं प्लांट्स पर डिपेंड रहते हैं, उन्हीं प्लांट्स को खाते हैं, और बहुत सारे हर्बीवोरस रहेंगे यानी कि कार्निवोरस के लिए अपॉर्चुनिटी बढ़ेगी। तो देखो बहुत सारे पेड़ पौधे रहेंगे तो हर्बीवोरस के लिए फूड की अपॉर्चुनिटी बढ़ेगी, और बहुत सारे हर्बीवोरस रहेंगे तो कार्निवोरस के लिए अपॉर्चुनिटी बढ़ेगी, क्योंकि कार्निवोरस तो हर्बीवोरस को खाते हैं। The wide variety of animals help the forest to regenerate and grow. और इतने सारे एनिमल्स हैं तो फॉरेस्ट में रीजनरेट और ग्रो होने की बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं ये सारे एनिमल्स, ठीक है। पेड़ पौधे इन्हीं की वजह से उगते रहते हैं, क्योंकि अभी हमने देखा एनिमल्स डिस्पर्स करते हैं, मतलब एनिमल्स अपनी ऊपर सीड्स ले जाते हैं, फिर एनिमल्स थोड़ी दूर जाकर झाड़ते हैं तो सीड्स गिर जाते हैं। तो इस तरीके से फॉरेस्ट रीजनरेट होता है, दोबारा से वहाँ पर पेड़ पौधे उगते हैं। Decomposers help in maintaining the supply of nutrients to the growing plants in the forest. और डीकम्पोजर्स जो होते हैं वो भी न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करते हैं, जिससे जो प्लांट बढ़ रहे हैं वो जल्दी से बढ़ जाएँ। Therefore the forest is a dynamic living entity full of life and vitality. तो इसलिए फॉरेस्ट एक डायनामिक लिविंग एंटिटी है। डायनामिक लिविंग एंटिटी मतलब पूरी लाइफ से भरा हुआ, ठीक है। फुल ऑफ लाइफ का मतलब कि जैसे बहुत सारे एनिमल्स जो हैं मर गए तो फिर वो डीकम्पोजर्स जो होते हैं वो उनको ह्यूमस में कन्वर्ट कर देते हैं, फिर नए एनिमल्स आते हैं और कार्निवोरस हर्बीवोरस इतनी सारी वैरायटी भी है। कभी कोई प्लांट मरता है फिर नए उगते हैं, तो पूरा डायनामिक लिविंग एंटिटी इसको बोलते हैं, ठीक है, फुल ऑफ लाइफ। तो ये पूरा प्रोसेस कभी रुकता नहीं है, बस कंटिन्यू होता रहता है। अब इस पिक्चर को भी देख लेते हैं। तो इसमें बस आपको ये दिखाया है रेन वाटर के बारे में कि कैसे रेन वाटर ऊपर से आता है। देखो बेसिकली यहाँ पर वाटर टेबल दिखा रखी है कि यानी जो लैंड है उसके अंदर पानी है, इस पानी को रूट्स लेंगे, ठीक है, इस पानी को इस पानी को ट्रीज़ के जो जड़ें हैं, ट्रीज़ के जो रूट्स हैं वो ले लेंगी। फिर इसी को इवेपो ट्रांसपीरेशन और इवेपोरेशन का प्रोसेस की यानी भाप के वाटर वेपर के रूप में, भाप के रूप में पानी को आसमान में ऐसे छोड़ देंगे, है ना। उसके बाद रेन आ जाएगी, बारिश पड़ जाएगी। और बारिश अगर बहुत तेज़ी से हो रही है तो वो इतनी तेज़ी से फॉरेस्ट में नहीं होगी, क्योंकि फॉरेस्ट में कैनोपीज़ वगैरह होती है ना, सबसे topper most upper most part हमने पढ़ा कैनोपी, यानी बहुत सारे पेड़ होते हैं तो वो एक तरीके से पूरा कोट बन जाता है। तो पेड़ों के ऊपर से ऐसे पानी जाएगा तो धीरे धीरे तो जाएगा, अचानक से इतनी तेज़ी से तो नहीं जाएगा क्योंकि खुला नहीं है ये एरिया, पेड़ों से पूरा ढका हुआ है, तो धीरे धीरे बूंदें पड़ेंगी ज़मीन के ऊपर, ठीक है। तो ये चीज़ पूरी आपको बता रखी है। और फिर it was about afternoon and the children wanted to go go back. तो आफ्टरनून हो गई थी और बच्चे वापस जाना चाह रहे थे फॉरेस्ट से। Tibu suggested another route for going back. Tibu बताता है कि कोई दूसरा रास्ता बताता है वापस जाने के लिए। तो जब वो वापस जा रहे होते हैं बारिश होना शुरू हो जाती है। However surprisingly they saw that the rain drops were not hitting the forest floor directly. तो उन्होंने यही चीज़ ऑब्जर्व की कि रेन ड्रॉप्स एकदम डायरेक्टली फॉरेस्ट के फ्लोर पर नहीं पड़ रही, धीरे धीरे आ रही हैं, क्योंकि जो अपर मोस्ट लेयर है फॉरेस्ट की कैनोपी, उसने फ्लो को, रेन ड्रॉप्स की फ्लो को थोड़ा स्लो कर दिया है और बहुत सारा पानी तो ब्रांचेस के ब्रांचेस के थ्रू नीचे आ रहा है और स्टेम के थ्रू आ रहा है। फ्रॉम द लीव्स, क्योंकि देखो धीरे धीरे पेड़ों से होकर के पानी नीचे आएगा ना। From the leaves was dripping slowly over branches. अच्छा, From the leaves it है, from the leaves it was dripping slowly over the branches of the shrubs and herbs. तो लीव्स से होकर के वो धीरे धीरे ब्रांचेस पे जा रहा था श्रब्स और हर्ब्स की। They found that the ground was still dry. तो बारिश तो बहुत तेज़ हो रही थी, लेकिन जो ग्राउंड था वो बहुत ज़्यादा सूखा था, वो ज़्यादा गीला नहीं हुआ था। आधे घंटे बाद बारिश रुक गई। उन्होंने देखा कि जो डेड लीव्स थी ना फॉरेस्ट के ऊपर, फॉरेस्ट के फ्लोर के ऊपर, वो अब थोड़ी गीली लगने लग रही हैं, but the water did not stagnate in the forest. लेकिन पानी पूरा नहीं भरा फॉरेस्ट में। तो भूजो सोचता है अगर बारिश इतनी तेज़ हुई तो बहुत ज़्यादा it would have flooded the drains and roads. तो बारिश इतनी तेज़ हुई तो फिर जो, अ, रोड्स वगैरह होती हैं उन पर तो बहुत तेज़ बारिश हुई होगी, पूरा भर गया होगा रोड वगैरह। तो, तो क्या होता है जब बारिश बहुत तेज़ पड़ती है आपके शहर में या जहाँ आप रहते हैं वहाँ पे, तो प्रोफेसर अहमद बताते हैं कि जो फॉरेस्ट है वो एक नेचुरल एब्जॉर्बर का काम करता है रेन वाटर को, and it allows it to seep, it helps maintain the water table throughout the year. तो यहाँ ये बोला गया है कि अगर आपके शहर में आ गया, मतलब बाढ़, फ्लड का मतलब बाढ़ होता है, तो बाढ़ कैसे आती है, बाढ़ फॉरेस्ट में क्यों नहीं आई? क्योंकि देखो फॉरेस्ट में तो इतनी तेज़ बारिश हो रही थी फिर भी फॉरेस्ट गीला नहीं हुआ। बहुत बाद में आधे घंटे बाद लगा कि हाँ अब गीला सा हो रहा है। तो देखो ऐसा इसलिए क्योंकि क्या होता है कि फॉरेस्ट में अगर पेड़ पौधे होते हैं तो बारिश भी आएगी तो फिर वो मिट्टी के ऊपर जाएगी और रूट्स में, रूट्स एब्जॉर्ब कर लेती है, मिट्टी एब्जॉर्ब कर लेती है उस वाटर को, ठीक है। और अंदर ये जो हमने पिक्चर में देखा ना कि यहाँ पर मिट्टी ने एब्जॉर्ब कर लिया और जो रूट का सिस्टम है वो वाटर को एकदम ग्राउंड में ड-, अ, जो है सीप कर देता है, यानी ज़मीन के अंदर डाल देता है, ठीक है। ज़मीन के अंदर चला जाता है पानी, एब्जॉर्ब हो जाता है मिट्टी के अंदर, ठीक है। और यहाँ पर ये वाटर टेबल आप देख रहे हो ना, ये पानी ज़मीन के नीचे इस तरीके से बन जाता है, लेकिन पेड़ पौधे रोड पे तो होते नहीं है, इस वजह से वहाँ फ्लड आ जाता है। तो यहाँ पर तो बहुत सारे फॉरेस्ट में तो बहुत सारे ट्रीज़ रहते हैं, इसी वजह से यहाँ पर फ्लड नहीं आ सकता। व्हाट वुड हैपन, अच्छा ये तो हमने पढ़ लिया। अब इट हेल्प्स, ये चीज़ देखो, अभी जो फॉरेस्ट हैं वो नेचुरल एब्जॉर्बर होते हैं रेन वाटर के, और पानी को जो वाटर आ रहा है, रेन वाटर आ रहा है, उसको मिट्टी सीप कर लेती है, यानी ज़मीन के अंदर एब्जॉर्ब कर लेती है, और वाटर टेबल पूरे साल मेंटेन रहता है। फॉरेस्ट वाटर टेबल यानी ज़मीन के अंदर का जो पानी है, वाटर टेबल लिखा है ना। अब फॉरेस्ट फ्लड को, बाढ़ को ही कंट्रोल नहीं करते, इसके साथ साथ वो वाटर जो नदियाँ वगैरह होती हैं वहाँ पर जो वाटर है वो सही रहे, उसका फ्लो मेंटेन रहे, उसमें भी हेल्प करते हैं, और हमें वाटर का सप्लाई मिलता रहे उसमें भी मदद करते हैं। तो पेड़ पौधे कितने ज़रूरी हैं। दूसरी तरफ अगर ट्रीज़ प्रेजेंट ना हो तो ग्राउंड पे डायरेक्टली रेन आएगी और इस वजह से बाढ़ भी आ सकती है, ठीक है। लेकिन पेड़ पौधे हैं तो उनके रूट्स में ऑब्जर्व हो जाता है और फिर वो नीचे सीप हो जाता है। हैवी रेन जो है सॉइल को डैमेज भी कर सकती है। जो ट्रीज़ के रूट्स होते हैं वो सॉइल को एक जगह बांध करके रखते हैं, but in their absence the soil is washed away और इरोडेड। लेकिन अगर वो नहीं रहेंगे तो सॉइल भी उड़ जाएगी, वॉश अवे हो जाएगी। चिल्ड्रन ने लगभग एक घंटा टीबू के विलेज में बिता दिया। जब वो वापस आ रहे थे फॉरेस्ट फॉरेस्ट से जब वो वापस आए तो एक घंटा टीबू के घर पे भी उन्होंने बिताया, टीबू के विलेज में। The weather of the village was quite pleasant और गांव का जो मौसम था वो बहुत ज़्यादा अच्छा हो गया था। विलेजर्स उन्हें बताते हैं कि आसपास फॉरेस्ट है उनके, तो इसलिए उन्हें अच्छी रेनफॉल मिलती है और जो एयर है वो भी ठंडी रहती है, नॉइज़ पॉल्यूशन भी कम रहता है क्योंकि फॉरेस्ट जो है नॉइज़ को ऑब्जर्व कर लेते हैं। फॉरेस्ट इतने सारे हैं तो जो फॉरेस्ट के बाहर की तरफ रोड का नॉइज़ पॉल्यूशन है गाड़ियों वगैरह का, वो भी उन्हें सुनाई नहीं देता। चिल्ड्रन जो है उन्होंने हिस्ट्री जानी विलेज की और उन्हें सरप्राइजिंग ये लगा कि जो विलेज है और वहाँ की जो जितनी भी खेत वगैरह हैं उस एरिया के, वो फॉरेस्ट को काट कर ही बनाए गए थे साठ साल पहले, सिक्सटी ईयर्स पहले। तो टीबू के ग्रैंडफादर बताते हैं कि जब वो बहुत छोटे थे तो विलेज इतना बड़ा नहीं था जितना अभी है, वो फॉरेस्ट से सराउंडेड था, फॉरेस्ट उसके आसपास थे पेड़ के, और रोड बिल्डिंग और ये सब जो डेवलपमेंट हुई है फैक्ट्रीज़ वगैरह की, वो increasing demand of wood created pressure on the forest and it started vanishing. तो ये सब बिल्डिंग वगैरह बनाना, कंस्ट्रक्शन करवाना रोड वगैरह का, तो इससे वुड का डिमांड जो है इंक्रीज़ हो गया और मतलब बेसिकली सब कुछ फैक्ट्रीज वगैरह बनाने के चक्कर में फॉरेस्ट को काट दिया गया और फॉरेस्ट कम होते गए, पहले ज़्यादा थे। वो बिल्कुल भी खुश नहीं थे कि फॉरेस्ट जो है adjoining their village is not regenerating and is on the verge of disappearing due to over grazing of animals and indiscriminate felling of trees. तो देखो अब पेड़ों को काटते जा रहे हैं और इसी वजह से जो है आ, वो रीजनरेट नहीं हो पा रहे फॉरेस्ट और वो धीरे धीरे गायब ही होते जा रहे हैं। ओवर ग्रेजिंग मतलब जो भेड़ बकरियाँ वगैरह होती है ना, तो उनको चराते हैं तो ओवर चरा देते हैं, तो इस वजह से क्या होता है, डिसअपियर होते जाते हैं फॉरेस्ट। और प्रोफेसर अहमद बता बना बताते हैं कि अगर हम अच्छी तरीके से काम करें, फॉरेस्ट को प्रिजर्व करें और एनवायरनमेंट को भी बचाएं, तो हम as well as have development. तो हमारी डेवलपमेंट के साथ साथ हमें पेड़ों का भी ध्यान रखना चाहिए। ऐसा नहीं कि फैक्ट्रीज़ वगैरह बनानी है तो पेड़ों को काट दिया और इसी वजह से पेड़ रह भी नहीं पाते, फिर ये तो हमारे लिए ही उल्टा बेकार है। तो चिल्ड्रन ने कुछ पिक्चर्स प्रिपेयर करी जिससे बताया कि अगर हम ऐसा करेंगे तो क्या-क्या हो सकता है। और विज़िट के एंड में प्रोफेसर अहमद ने बच्चों से पूछा कि जो भी चीज़ें हमने जानी, इंपॉर्टेंस जानी ना फॉरेस्ट की, उनको सम अप कर लें। तो बच्चों ने लिखा कि पहले तो फॉरेस्ट हमें ऑक्सीजन प्रोवाइड करते हैं, वो सॉइल को प्रोटेक्ट करते हैं और बहुत सारे एनिमल्स का घर भी है। फॉरेस्ट जो हैं अच्छी रेनफॉल लाने में मदद करते हैं आसपास के एरियाज़ में, और वो मेडिसिन वाली चीज़, मेडिसिन्स देते हैं, टिम्बर देते हैं और बहुत सारे यूज़फुल प्रोडक्ट्स देते हैं, ठीक है।
लकड़ी देते हैं, प्लांट्स देते हैं, मेडिसिनल प्लांट्स, ठीक है, मेडिसिन्स वगैरह देते हैं और रबर वगैरह, बहुत सारी यूज़फुल प्रोडक्ट्स। इसी वजह से हमें फॉरेस्ट को प्रिजर्व करना चाहिए, फॉरेस्ट को बचाना चाहिए। अब क्या होगा अगर फॉरेस्ट डिसअपियर हो जाएंगे तो कार्बन डाइऑक्साइड का जो अमाउंट है हवा में बढ़ जाएगा और इसकी वजह से अर्थ का टेम्परेचर भी इंक्रीज़ होने लग जाएगा। और पेड़ों के एब्सेंस में और प्लांट्स के एब्सेंस में जो एनिमल्स हैं उन्हें फूड नहीं मिलेगा, शेल्टर नहीं मिलेगा, उनका खाना छिन जाएगा एक तो, और वो जहाँ रहते हैं अगर पेड़ ही हटा दिए जाएंगे तो अब वो कहाँ रहेंगे, ठीक है। और अगर ट्रीज़ नहीं रहेंगे तो जो सॉइल है वो वाटर को होल्ड नहीं कर पाएगी, जिससे फ्लड्स आ जाएंगे। फ्लड्स तो इसलिए नहीं आते ना क्योंकि फॉरेस्ट या जहाँ पर ज़्यादा पेड़ होते हैं तो रूट्स और सॉइल वगैरह जो है अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेती है, और रूट्स की वजह से जो पानी है, पेड़ों की रूट्स की वजह से पानी अंदर चला जाता है ज़मीन के अंदर। लेकिन जब पेड़ नहीं होंगे तो बाढ़ आने का भी खतरा रहेगा। Deforestation will endanger our life and environment. Think what we can do to preserve our trees. तो, तो डिफॉरेस्टेशन यानी कि वनों की कटाई की वजह से हमें बहुत सारी प्रॉब्लम्स झेलनी पड़ सकती हैं। तो ये सारी चीज़ हमने पढ़ी। पहला, कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ेगी अगर फॉरेस्ट चले गए तो, क्योंकि वही हमें ऑक्सीजन देते हैं। तो कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ेगी तो कार्बन डाइऑक्साइड एक ऐसी गैस है जो गर्मी को, अ, जो है ऑब्जर्व करती है और रेडिएट भी करती है। तो कार्बन डाइऑक्साइड की वजह से गर्मी बढ़ेगी, हमारे अर्थ का टेम्परेचर बढ़ेगा। और ट्रीज़ के एब्सेंस में, प्लांट्स के एब्सेंस में, अ, क्या रहेगा, एनिमल्स के पास घर नहीं रहेगा, खाना नहीं रहेगा। और तीसरी बात कि ट्रीज़ नहीं रहेंगे तो फ्लड्स आ सकते हैं, बाढ़ आ सकते हैं। चौथी की, चौथी तो यही है कि हमारी जान खतरे में चली जाएगी और इन्वायरमेंट भी, क्योंकि अगर हम ट्रीज़ को काटेंगे तो बहुत सारी चीज़ें हमने पढ़ ली कि सब कुछ ख़राब हो जाएगा। इसलिए हमें ज़्यादा से ज़्यादा सोचना चाहिए कि कैसे हम अपने फॉरेस्ट को बता, बचा सकते हैं, पेड़ पौधों को बचा सकते हैं। बस यहीं पर ही आपका चैप्टर फिनिश हो जाता है। हाँ, यहीं पर फिनिश हो जाता है। आप यहाँ ये सारी चीज़ें हमने जानी कैनोपी के बारे में, डिफॉरेस्टेशन के बारे में, seed dispersal, crown, humus, soil erosion, decomposer, regeneration, understory, ये सारे कीवर्ड्स हैं। और क्या हमने पढ़ा ये आप यहाँ से देख सकते हैं। ये पूरी एक तरीके से रिकैप और समरी टाइप का आप देख सकते हो। तो यहीं पर आपका चैप्टर फिनिश हो जाता है। आई होप आपको अच्छे से समझ आया होगा। दो पार्ट्स में हमने चैप्टर फुली फिनिश कर लिया है। इससे पिछले वाले पार्ट अगर आपने नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगी। ये था part 2 और इस part 2 के एंड तक हम आ चुके हैं। यहीं पर चैप्टर फिनिश हो गया है। अगर आपको अच्छे से समझ आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। शेयर कीजिए सभी दोस्तों के साथ। Thank you so much for watching.